हाय दोस्तों, मेरा नाम चंदन कुमार है और स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SOL Solution। आज आप सभी के सामने आज हम एक नई video लेकर आए हैं जो कि बीए प्रोग्राम थर्ड ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं उन लोगों के लिए आज की हमारी video है। ख़ासतौर पर ऐसे स्टूडेंट्स के लिए जिनके पास Globalization का विषय है या फिर जिनका Globalization की जो Exam की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो SOL के बीए प्रोग्राम्स के हों, इग्नू के बीए प्रोग्राम्स के हों या फिर और कहीं के भी हों। तो मेनली तो हमारा SOL के जो बीए प्रोग्राम के स्टूडेंट्स हैं उसका ये क्वेश्चन ऐसा है जो 110% ज़्यादातर आपके Exam में पूछा ही जाता है। एक आधा दुख का साल होता है जिसमें नहीं पूछा जाता, तो ये क्वेश्चन आपका ज़्यादातर पूछा ही जाता है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की हम अपनी video. देखो क्वेश्चन जैसे कि आप स्क्रीन पे जैसे आपका विजिबल हो रहा है कि आउटसोर्सिंग या बाह्य स्रोतीकरण क्या होता है। देखो इसके बारे में पहली बात तो हमें बात करनी है कि या फिर श्रमिकों का प्रवासन। ये देखो तीन बात, एक तो आउटसोर्सिंग, दूसरा है आपका बाह्य स्रोतीकरण, तीसरी बात है श्रमिकों का प्रवासन। अगर ये आपके क्वेश्चन पेपर में आ जाए तो मतलब समझ जाना तीनों क्वेश्चन आपके एक ही पूछे जा रहे हैं। साथ ही आपके क्वेश्चन या तो इसके लाभ के साथ पूछेगा या इसकी हानि के साथ पूछेगा। एक किस तरीके से क्वेश्चन सीधा सीधा पूछता है, या इसका एक और क्वेश्चन पूछने का तरीका है कि वैश्वीकरण के संदर्भ में श्रम प्रवासन और बाह्य स्रोतीकरण के प्रभाव किसे कहते हैं, क्या क्या प्रभाव पड़े हैं, इसके बारे में आपसे क्वेश्चन है जो कि पूछा जाता है। दोस्तों हमारी जो video है, हम अपने क्वेश्चन का आंसर शुरू करने से पहले दोस्तों हम आपको कहना चाहते हैं, यदि आप हमारे इस चैनल पर पहली बार ही आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, video अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और अपने मित्रों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इस video का पूरा का पूरा लाभ प्राप्त कर सके। Exam में अगर इस तरीके का क्वेश्चन या यही क्वेश्चन आता है तो आप उसका आंसर किस हिसाब से आपको लिखना है, कितना लिखना है, ये हम आपको स्लाइड बाय स्लाइड एक के बाद एक हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं video. सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आगे की video जैसे ही मैं आपके लिए अपडेट करूं उसका अपडेट सबसे पहले आपको मिले। तो सबसे पहले हम जानने का प्रयास करेंगे दोस्तों कि आउटसोर्सिंग जो है, जिसे हम बाह्य स्रोतीकरण भी कहते हैं, वो क्या होता है। देखिए आज अगर आप ये टॉपिक पढ़ रहे हैं और आपको पता ही है कि भाई आपकी जो बुक है उसका नाम Globalization, जिसे वैश्वीकरण आप कहते हो या भूमंडलीकरण, वो भी है। तो आपको पहले कोई सा भी टॉपिक पढ़िए, सबसे पहले आप उस टॉपिक को अच्छे से समझिए वो है क्या। उसके बाद आपको कोई सा भी टॉपिक आपसे अगर पूछा जाएगा Exam में तो आप उसका बेहतरीन तरीके से आंसर दे सकेंगे। क्योंकि देखो कहीं ना कहीं इस क्वेश्चन का लिंक भी वहीं वैश्वीकरण पे आके जुड़ता है। पहली बात तो देखिए सर कि आउटसोर्सिंग जो है इसे हम कहते हैं वैश्वीकरण का गौण रूप। गौण का मतलब होता है छोटा। ये क्या है कि वैश्वीकरण का एक छोटा रूप है। और हम देखते हैं कि 1990 के दशक में जब सोवियत संघ का विघटन हो गया उसके बाद पूरी दुनिया में आपका पूंजीवाद फैलने लगा और वैश्वीकरण को भी बढ़ावा मिला। उसके साथ साथ जो आउटसोर्सिंग है इसको भी बढ़ावा मिला। यदि आपने ट्वेल्थ क्लास में किसी स्टूडेंट्स ने अगर जियोग्राफी पढ़ी है तो उसने व्यापार के चैप्टर में ये पढ़ा होगा आउटसोर्सिंग का अर्थ कि आउटसोर्सिंग जो है वो एक तरीके से श्रम प्रवर्तन होता है, जिसे हम ठेके पे देकर काम करवाना भी कहते हैं। तो 1990 के दशक से आगे से हम ये देखते हैं कि जो वैश्वीकरण के साथ साथ आपका आउटसोर्सिंग बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। और आउटसोर्सिंग आप इस तरीके से समझ सकते हैं जैसे कि हमने आपके लिए एक अलग ही परिभाषा के रूप में आउटसोर्सिंग को लिखा है कि आउटसोर्सिंग असल में है क्या। आउटसोर्सिंग उन सभी कंपनियों को कहा जाता है, उन सभी उद्यमों को कहा जाता है जो कि एक खुद की देश की ना होकर किसी दूसरे देश में होती है। जिस प्रकार आपके TNCs होती है कि खुद अपने देश की नहीं होती बल्कि किसी अन्य देश की होती है, और आपके देश में वो क्या करती है कि अपने सस्ते व्यापार को संचालन करने के लिए या व्यापार से अधिक से अधिक लाभ कमाने के लिए यदि आपके देश में वह अपने उद्यम स्थापित करती है तो उसे हम बाह्य स्रोतीकरण कहते हैं, जिसे हम लगभग लगभग 50 से 70 परसेंट तक हम वैश्वीकरण से और उसके साथ साथ TNC के साथ जोड़कर देखते हैं। दोस्तों फिर से मैं आपको रिपीट कर रहा हूं आपके लिए कि बाह्य स्रोतीकरण क्या होता है, एक बार आप उसे अच्छे से समझ लेंगे कि बाह्य स्रोतीकरण, देखिए दोस्तों कि ये वैश्वीकरण के आ जाने से जो आपकी विदेश की जो कंपनियां हैं आज क्या कर रही हैं, अपने देशों के अंदर उनका व्यापार जो है हो सकता है कि शायद थोड़ा महंगा होता है, जिसके लिए वो क्या करती हैं, विदेशों में अपनी इंडस्ट्रीज़ लगाती है, वहाँ पर क्या करती हैं, अपने ही वस्तुओं का उत्पादन करती है या उसको सेल करवाती है ताकि वहाँ से वो अधिक से अधिक लाभ कमा सके। जो ये बाह्य स्रोतन होता है जिसे हम आउटसोर्सिंग भी कहते हैं, ये क्या है कि आपके दो प्रकार का होता है, एक होता है आपका केपीओ और दूसरा होता है आपका बीपीओ। तो जो केपीओ होता है वो क्या होता है, ज्ञान आधारित बाह्य स्रोतन, और जो आपका बीपीओ होता है वो व्यापार पर आधारित बाह्य स्रोतन कहलाता है। देखिए दोस्तों, अगर आपको जानना है कि अब मेरे मन में कि भाई क्या है हमारे यहाँ पर बाह्य स्रोतन का एक रूप, तो आप कॉल सेंटर को देख सकते हैं। कॉल सेंटर इसका सबसे बेहतरीन उदाहरण है कि आज ये विदेश की जो कंपनियां हैं कॉल सेंटर के ज़रिए आपके देश में आई हैं, आपके देश में स्टैब्लिश हुई हैं। ये क्या कर रही है कि ये आपको फ़ोन करती हैं या फिर आपको एडवर्टाइज़ करती है कि सर हमारी कंपनी क्या है कि इस चीज़ का प्रोडक्शन करती है या इसको बनाती है।
आप इसे खरीदना चाहेंगे क्या? तो वो कंपनियाँ क्या होती है, ज़्यादातर विदेश की होती है। वो क्या करती है, अपने मजदूरों को ना रखकर विदेशी देश जैसे विकासशील देशों के मजदूरों को रखती है, ताकि उन लोगों को क्या है कि थोड़ा कम हम अगर पैसा पे भी करें तो क्या है कि वो हमारे लिए ज़्यादा लाभदायक हो। उदाहरण के लिए कि कोई अमेरिका की कंपनी है, वो भारत में आती है और भारत में क्या करती है, अपनी इंडस्ट्री लगाती है और कॉल सेंटर भी खोलती है। साथ के साथ ये कहती है कि अब हमें इस प्रोडक्ट को सेल करना है, तो उस कॉल सेंटर के ज़रिए क्या करती है, उसका एडवर्टाइज़ करती है। अगर वही कंपनी अगर अपने अमेरिकन एम्प्लॉयर्स को रखेगी तो कम से कम उसे एक हज़ार डॉलर तो उसको पर मंथ के लिए पे करना ही पड़ेगा। अगर हम जितना भी देखें एक हज़ार एक हज़ार डॉलर को हम एस्टिमेट लेके चलते हैं। वही क्या है कि एक हज़ार डॉलर इस समय अमेरिका के जो भारत के आपके साठ से सत्तर हज़ार से कम नहीं है। यदि वो अपने किसी एक एम्प्लॉयर को रखती है अमेरिका, तो उसको अपने एम्प्लॉयर को साठ से सत्तर हज़ार पे करना पड़ेगा। लेकिन वही काम भारत के या विकासशील देशों में क्या होता है कि हम भारतीय मुद्रा के हिसाब से अगर बात करें तो वही आपके हद से ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह हज़ार तक उसका वो काम पूरा हो जाता है। तो इस प्रकार एक विदेशी कंपनी अपनी लागत को कम करने के लिए विदेशों में अपने व्यापार का संचालन करती है, उससे ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमाने की कोशिश करती है। इसे ही हम आउटसोर्सिंग या बाह्य स्रोतन कहते हैं। आई होप दोस्तों आपको समझ आ रहा होगा मैं क्या कह रहा हूँ क्या नहीं कह रहा हूँ। अगर दोस्तों आपको नहीं समझ में आ रहा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में करेंगे कि सर हमें आपका नहीं समझ में आ रहा, तो मैं आपके लिए और भी बेहतरीन video बनाने की कोशिश करूँगा ताकि आपके एग्ज़ाम नियर है आप उससे देखकर समझ सकें। दोस्तों अगर आपको समझ आ रहा हो, video अच्छी लग रही हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि और भी भाई बहन हमारे जो हैं वो भी इस पूरी की पूरी video का फ़ायदा उठा सकें। और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको आने वाले video की अपडेट मिल सके। तो दोस्तों आगे की बात करते हैं कि बाह्य स्रोतन जो है, इसके मैंने बताया आपको दो तरीके से क्वेश्चन पूछता है। वैश्वीकरण के संदर्भ में इसके प्रभाव पूछेगा या इसके गुण या अवगुण, जिसे हम लाभ और हानि के रूप में भी देख सकते हैं। तो दोस्तों दोस्तों ये क्या होता है कि ये लाभ और जो हानियाँ हैं ये इसी के रूप में से एक है। आज देखिए वैश्वीकरण के बारे में हम बात करते हैं जरा कि वैश्वीकरण के आने से आज आपकी बाउंड्रीज जो हैं वो ओपन हो चुकी हैं। तो जो आपका क्या है कि आउटसोर्सिंग है उस पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, उस पर सबसे बड़ा प्रभाव ये पड़ रहा है कि आपके देश पे कोई बाहर की कंपनी आ रही है तो सबसे पहले क्या काम हो रहा है कि विदेशी निवेश में सबसे पहला प्रभाव ये पड़ रहा है, सबसे पहला लाभ आपके लिए ये हो रहा है कि लाभ और प्रभाव दोनों एक ही है। अगर आपके आ जाए तो ये आंसर लिखना है। तो सबसे पहला पॉइंट इसके अंदर आप ये लिखेंगे प्रभाव या लाभ का कि विदेशी निवेश में वृद्धि होना। तो सबसे पहला काम ये हो रहा है कि आपकी जो विदेशी निवेश है इसमें आपको वृद्धि हो रहा है।
आज क्या हो रहा है कि विकासशील देशों में, भारत जैसे देशों में या फिर अफ्रीका के जो देश हैंगे, उन देशों में हम देख रहे हैं ज़्यादातर विकसित देश यहाँ पर आ रहे हैं, अपनी जो MNCs है, TNCs हैं, इसको स्थापित कर रहे हैं। और यहाँ पर क्या है कि यहाँ की जो अर्थव्यवस्था है, उनकी अर्थव्यवस्था इतनी ज़्यादा मजबूत नहीं है कि वो बड़ी-बड़ी कंपनियाँ खोल सकें। इसीलिए जो बाहर की कंपनियाँ क्या कर रही हैं, आज इनके देशों में आकर विकास के नाम पे यहाँ पर अपनी इंडस्ट्रीज़ लगा रही हैं। अब वो इंडस्ट्रीज़ जब लगा रही हैं यहाँ पर, तो क्या हो रहा है, हमारे देश में जो विदेशी निवेश है वो बढ़ रहा है। जैसा कि पॉइंट आप देख भी पा रहे हैं कि पॉइंट ये है कि बाह्य स्रोतीकरण के जो ज़रिए ज़्यादातर जो विकासशील देशों में कंपनियों के साथ आज हम देख रहे हैं मेल मिलाप हो रहा है और विकासशील देशों की तरफ हमें दिख रही हैं जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं वो आ रही हैं, क्योंकि यहाँ पर अगर वो अपने काम को करती है तो उन्हें सस्ता श्रम सब चीज़ें मिल जाती है और विकासशील देशों में ये फ़ायदा होता है कि विदेशी जो निवेश है वो बढ़ जाता है। तो पहला फ़ायदा तो हमारा ये होता है, पहला लाभ ये है और पहला प्रभाव फ़ायदा दोनों हम क्या कह सकते हैं। जरा दूसरे प्रभाव और दूसरे फ़ायदे के बारे में हम बात करते हैं कि विकासशील देशों की अर्थव्यवस्था सुधरी। अब देखो एफडीआई, एफडीआई का मतलब है प्रत्यक्ष विदेशी निवेश। इसके लिए हमने अलग से video बनाई है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा आपको, नहीं मिलेगा तो आप कल तक का इंतजार करेंगे, आपको पूरा डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो एफडीआई जो है इसके बारे में बात करते हैं कि देखो देशों में क्या हो रहा है कि निवेश इन्वेस्टमेंट बढ़ रहा है। इन्वेस्टमेंट बढ़ने के कारण क्या हो रहा है कि उस देश में जो पहले मौजूदा अर्थव्यवस्था को स्ट्रॉन्ग करने के लिए जो करेंसी है, जो पैसा है, वो तो है ही है, लेकिन इन, इन MNCs के ज़रिए क्या हो रहा है कि विदेशों से भी पैसा इसको मिल जा रहा है। जब विदेशों से देश को पैसा मिल रहा है तो उसकी अर्थव्यवस्था देश के और विदेश के दोनों की सहायता से पहले की तुलना में आपकी मजबूत हो जाती है। तो दूसरा पॉइंट इसका यह है कि उसकी अर्थव्यवस्था जो है उसमें भी सुधार आ जाता है। जरा हम इसके तीसरे पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे कि तीसरा पॉइंट्स आपका क्या है कि जो रोजगार है आपके, यानी जो एम्प्लॉयमेंट है, इसके आपके नए अवसर प्राप्त हो रहे हैं। मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था, जैसे आपके यहाँ पर कॉल सेंटर्स है। कॉल सेंटर क्या है कि विदेशी अगर कॉल सेंटर्स हैं तो आपको सबसे ज़्यादा क्या लाभ हो रहा है कि वहाँ पर आज हमारे देश के नवयुवक बहुत से लोग क्या है कि वहाँ जॉब कर रहे हैं, उन जॉब के ज़रिए उनको क्या है रोज़गार प्राप्त हो रहा है और उस रोज़गार से उनका घर खर्च भी चलता है या और तरह की जो सुख सुविधाएं हैं वो उनका पूरा का पूरा प्रयोग कर पा रहे हैं। तो हमने क्या पाया इस पॉइंट्स में, हमने ये देखा कि हमें बाह्य स्रोतीकरण के कारण विदेशी कंपनियां आपके देश में आ रही है और इंडस्ट्रीज लगने के कारण आपके देश में जो रोजगार की जो सुविधा है वो पहले की तुलना में बेहतर हो रही है। तो दूसरा पॉइंट दोस्तों, सॉरी तीसरा पॉइंट जो दोस्तों आपका ये था। जरा आगे की बात करेंगे हम, पॉइंट्स क्या है दोस्तों। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, आप अपना आंसर पॉइंट्स में ही लिखें लेकिन नंबर ना डालें। नंबर ना डालें, नंबर ना डालने का एक सबसे बड़ा कारण ये है कि यदि आप गलती से नंबर, जैसे अभी मैंने आपको बोलते बोलते क्या कर दिया, दो की जगह, तीन की जगह दो बोल दिया, अगर आपने नंबर भी गलत बोल दिया या लिख दिया तो उसका गलत इंप्रेशन पड़ता है।
तो गलत इंप्रेशन पड़ता है। साथ ही साथ कई बार आपके होते हैं कि पॉइंट आपने बहुत अच्छे से बड़ी लेंथ से एक्सप्लेन किया होता है, लेकिन वो आप दो ही पॉइंट याद रह पाते हैं, आपको एक ही पॉइंट याद रह पाता है, तीन ही पॉइंट याद रह पाते हैं। तो इससे क्या हो जाएगा कि आपका आंसर क्या लगेगा, इसमें तीन ही पॉइंट लिखें। इसीलिए आप स्टार बना के लिखिए, पॉइंट्स बनाने से बचिए। पॉइंट बनाने से बचने का मतलब है नंबर डालने से बचिए, पॉइंट में ही आंसर रहेगा आपका। जरा चौथे पॉइंट्स के बारे में बात करते हैं दोस्तों, क्या पॉइंट आता है कि चौथा है कि आज हम इसके बारे में शुरू से ही बात कर रहे हैं और ये इसी पे पूरा बेस्ड है चौथे पॉइंट के पॉइंट के ऊपर ही कि वस्तु की लागत में कमी आ रही है। जो वस्तु है, अब देखिए दोस्तों, अब वही अमेरिका की कोई कंपनी अगर हमारे देश में अमेरिका से कोई अपना सामान बेचती बेचने में तो कितने प्रकार के उसे टैक्स लगाने पड़ते हैं। और टैक्स लगाने की भी बड़ी बात यह है कि भैया वो वस्तु क्या है, आपको बहुत ज़्यादा महंगी मिलती। आज क्या है, आपके देश में बाह्य स्रोतन के ज़रिए कंपनी आ रही है, तो सिर्फ उन कंपनियों का ही काम सस्ते में नहीं हो रहा, बल्कि आपके देशों में भी वो वस्तुएं अगर आप खरीदते हैं तो आपको कम कीमतों में मिल रही हैं। तो सबसे बड़ा एक पॉइंट आपका ये है, इस पॉइंट को तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसको ज़रूर लिखेंगे। और आप इसको क्या करेंगे, कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जैसे मैंने आपको सर इस तरीके से लिखवाए हैं या इस तरीके से मैंने बताए हैं कि इसको आपको सीरियल वाइज एक के बाद एक लिखना है, ताकि आपको क्या है कि अच्छे मार्क्स मिल सकें, याद करने में आपको आसानी हो, कोई प्रॉब्लम ना आए। तो दोस्तों अगले पॉइंट्स के बारे में बात करते हैं, क्या फ़ायदा है हुआ है, क्या नुकसान हुआ है, क्या नुकसान नहीं हुआ। अगला फ़ायदा ये हुआ है हमारे, देखते हैं हम अपनी अगले पॉइंट में कि मजदूरों के प्रति जो प्रशिक्षण है उनका प्रशिक्षण भी हुआ है। मजदूरों का प्रशिक्षण देखो, पहले क्या होता था हमारे देश में किसी को जॉब मिलती थी, नॉर्मली जॉब मिल जाती थी, चल भाई कल से काम पे आ जाओ, काम करना है। लेकिन अब ऐसा नहीं होता। अब क्या है कि कोई भी TNC है या MNC, हम बाहर की कंपनी में भी काम करते हैं तो उसमें मजदूरों को प्रशिक्षण दिया जाता है, मजदूरों को बाकायदा सिखाया जाता है कि किस प्रकार से आपको काम करना है, किस प्रकार से आपको काम नहीं करना, उसकी ताकि कार्य की क्षमता जो है उसकी कुशलता वो भी बेहतर हो और वो क्या है कि उन गलतियों को करने से बचे जो उससे हो सकती है। तो ये पॉइंट आपका इस पे बेस्ड है। अगला है ज्ञान आधारित जो कार्य हैं उसमें वृद्धि होती है। जो ज्ञान आधारित कार्य हैं उसमें क्या वृद्धि होती है कि आज देखो हमारे देशों में आउटसोर्सिंग के ज़रिए क्या हो रहा है कि बड़ी-बड़ी तकनीकें आ रही है और ज़्यादातर जो काम है आपका किस प्रकार से हो रहा है, मशीनीकरण पर आधारित होता जा रहा है। ज़्यादातर हमें काम के लिए क्या चाहिए, अब मशीनों के हम आदी होते जा रहे हैं। तो ये तो हमारा एक तो बैड पॉइंट भी है, लेकिन हमारे काम में ये फ़ायदा है, ये हम लाभ में लिख सकते हैं कि हम ज़्यादातर चीज़ें क्या है कि अब हमें रिकॉर्ड के तौर पर इतनी बड़ी-बड़ी फाइलें, इतनी सारी चीज़ें नहीं करनी पड़ती। इतना अच्छा हमारे पास अवसर है कि हम क्या इन टेक्नोलॉजी जो तकनीक है आपकी, इन सब का हम यूज़ करके उसको बेहतरीन ढंग से रख सकते हैं। तो दोस्तों अगर लाभ आए तो आपको लाभ ये लिखने हैं, क्योंकि आंसर आपका बहुत बड़ा हो जाएगा, आपको टाइम मैनेज करके चलना है। 30 से 35 मिनट में आपको अपना पूरा आंसर लिखना है और 30 से 35 मिनट में दोस्तों अपना आंसर लिखने का मतलब ये है कि आपको ठीक से उसको ख़त्म करना पड़ेगा।
तो अगर सिर्फ लाभ लाभ पूछता है तो इतना ही लिखना, अगर उसने प्रभाव पूछा तो उसमें बुरे और अच्छे दोनों पॉइंट्स के बारे में बात करते हैं। दोस्तों मैं इस टॉपिक के लिए जो हानियाँ हैं, इसकी बुरे प्रभाव है, जो अवगुण है, उसके लिए अलग video ना बनाकर मैं इसी video में बना रहा हूँ ताकि आपको ज़्यादा भटकने की ज़रूरत ना पड़े या फिर आपको ज़्यादा इंतजार करने की ज़रूरत ना पड़े। तो दोस्तों अगर लाभ आए तो आपको इतना ही लिखना है, इससे ज़्यादा नहीं लिखना। हानि आए तो आपको और भी पॉइंट लिखने हैं, या सिर्फ प्रभाव पूछ ले तो आप और पॉइंट्स अगर आपके पास समय की क्षमता हो तो आप लिख सकते हैं, अन्यथा आपको कोई भी आवश्यकता नहीं है। जरा बात करते हैं बाह्य स्रोतन जो है उसके अवगुण क्या होते हैं। अवगुण का सबसे बड़ी इफेक्ट है, सबसे बड़ी बात है कि आज हमारे देश की जो अर्थव्यवस्था है वो क्या है कि बाहर की जो देश है, जो MNC है, TNC है, TNC MNC में इसलिए बोल रहा हूँ ये TNC का चैप्टर नहीं है। आप यूँ ना सोचना कि सर TNC हमें इसमें पढ़ाने लगे, ये TNC का चैप्टर नहीं है। पर बाह्य स्रोतीकरण जो बाहर की कंपनी हमारे देश में आ रही है वो MNC TNC ही है, तो आपको उसको भी समझना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए अलग से video बनी है, उसका लिंक description में मिलेगा। Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से आप सब जानते ही हैं कि इंपॉर्टेंट है वो, तो उसको भी ज़रूर देखें, बिना देखे Exam में ना जाए। तो देशों की जो अर्थव्यवस्था है हम देखते हैं उस पर बाहर की अर्थव्यवस्था का प्रभाव बढ़ रहा है। कैसे बढ़ रहा है कि भाई आज इन बाह्य स्रोतीकरण ने हमें चारों तरफ से घेर लिया। आज हमें कपड़े खरीदने हैं तो इन ब्रांडेड मतलब महंगी महंगी कपड़े की ज़रूरत है। दूसरी बात, हमें खाना खाना है, कुछ पार्टी करनी है, कुछ मूवी देखनी है, पी एवेंजर्स देखनी है, तो लोगों का बड़ा क्रेज़ रहेगा। तो भाई विदेशी फिल्में देखनी है, विदेशी कपड़े पहनने हैं, ठीक है। मतलब आपका क्या है कि हम चारों तरफ से इससे घिरते जा रहे हैं। आज की हमारी जो देश की जो अर्थव्यवस्था और जो सामाजिक आर्थिक जो पूरा का पूरा माहौल है वो इस पे आधारित होता जा रहा है। तो हमें कहीं ना कहीं हमारी जो देश की अर्थव्यवस्था वो बाहर के लोग हमें किस प्रकार से रहना है, हमारा जो कल्चर है किस प्रकार से चेंज होता जा रहा है, ये पॉइंट्स इस पे बेस्ड है। दूसरी पॉइंट्स के बारे में बात करते हैं हम। देखो बड़ी बड़ी मशीनें आई हैं हमारे देश में और मशीनों का व्यापक प्रयोग होने से क्या हो रहा है, आज हमारे देश में जो बेरोजगारी है, बेरोजगारी में बहुत ज़्यादा वृद्धि हो रही है। बेरोजगारी में वृद्धि का मतलब है अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है। जैसा आप जानते ही हैं कि हमारे देश के अंदर बड़ी बड़ी मशीनें आ रही हैं और हमारा जो देश है या और भी जो विकासशील देश हैं उनमें इतनी क्षमता नहीं होती कि प्रत्येक देश का नागरिक जो है अपनी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ लगा सके। और बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ नहीं लगा सकता तो वो क्या करता है, छोटे मोटे क्रियाकलाप करता है। और छोटे मोटे क्रियाकलाप क्या है, ये कब तक ही अच्छे से चल सकते हैं जब तक इन पे कोई बड़ी कंपनियां, बड़े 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 आपको जो कंपनियां हैं वो सस्ते दामों में चीज़ें ना प्रोवाइड करें। जिस दिन वो प्रोवाइड करवाने लगती है आपकी जो गुणवत्ता है वो ख़राब होती है और आपकी वो जो रोज़गार के जो साधन है, छोटे-मोटे जो उद्योग के, वो बंद होना शुरू हो जाते हैं। तो इसका बैड इंप्रेशन पड़ा है इस चीज़ पे। अगली बात करते हैं कि हम देश की पूंजी का बहाव कहाँ हो रहा है, विदेशों में हो रहा है। आज विदेश की कंपनी हमारे में इंडस्ट्रीज लगा रही है तो पैसा कहाँ जा रहा है हमारा, हमारा उनके साथ बाहर चला जा रहा है पैसा। तो वो देश आया है आपके देश में अगर इन्वेस्टमेंट करने है तो उसका मतलब क्या है, वो अपना प्रोडक्ट बेचेगा तो आपके देश में थोड़ी ना लाएगा, उसको जो भी गेन होगा तो वो कहाँ लेके जाएगा, वो बाहर लेके जाएगा। तो इसका ये एक बैड इंप्रेशन है, इसको भी आप लिख लेंगे। और मैं आपको एक चीज़ मैं आपको आज क्लियर कर, कर देता हूँ कि आपको बहुत से पॉइंट ऐसे हैं जो Globalization के इस चैप्टर में मिलेंगे, TNCs में मिलेंगे, आप जब वैश्वीकरण के आयाम पढ़ेंगे उसमें भी मिलेंगे। तो आपको लिखने का ढंग होना चाहिए सर कि आप या मैडम अब जिस तरीके से भी अपना पेपर लिखने वाले हैं तो वो किस तरीके से लिखें। देखिए, एग्जामिनर जानता है कि आपकी पूरी की पूरी बुक वैश्वीकरण पर आधारित है। अगर आपने वैश्वीकरण का चैप्टर अच्छे से पढ़ रखा है, समझ रखा है, या आपने अब तक उसको नहीं समझा है तो आप ज़रूर समझिए। आपको हमने बहुत बेहतरीन तरीके से पार्ट एक पार्ट दो करके समझाया हुआ है ताकि आपको समझ में आ जाए। तो ये क्या है, ये पॉइंट्स आपके यही हैं कि जो कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे आपके एग्जाम में भी। और पॉइंट सिमिलर हो सकते हैं इस क्वेश्चन में भी उस क्वेश्चन में भी। अगर क्वेश्चन सेम पूछा गया है तो आप उसको लिख सकते हैं। अगला है मजदूरों के प्रति शोषण में वृद्धि, जिसका बैड इफेक्ट क्या है, मजदूरों के प्रति शोषण में वृद्धि। मजदूरों के प्रति शोषण में वृद्धि में क्या हुआ है जरा इसके बारे में देखेंगे। आज देखिए कि क्या है कि मजदूर जो पहले होते थे, मजदूर संगठन, अगर हमारे देश की कोई इंडस्ट्रीज होती थी तो ऐसे ही किसी बिना रीज़न के हम किसी मजदूरों को नहीं निकाल सकते थे। लेकिन आज हमारे देश में ऐसा देखने को नहीं मिलता। विदेशी कंपनीज जो हैं उनमें अगर हम काम करते हैं और वो हम लोगों का शोषण करते हैं, अगर हमें से कम पैसे में बहुत ज़्यादा काम करवाया जाता है तो क्या हमें बुरा इफेक्ट आता है हमारे ऊपर कि हम उसका जैसे ही विरोध करते हैं तो क्या होता है कि हमें वैसे ही झट से निकाल दिया जाता है। तो आपको क्या है कि उनके हिसाब से रहना पड़ता है, अगर नहीं रहना चाहते तो ऐसा आपको नहीं होता, आपको निकाल दिया जाता है। तो ये इसका मजदूरों के ऊपर बुरा प्रभाव पड़ा है। दोस्तों, आपको video अगर अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें और दोस्तों भाई बहनों ये जो भी आपके रिश्तेदार हैं उनको भी भेजें video ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। साथ ही साथ हमारा जो चैनल हैगा वो सिर्फ ये प्रोग्राम थर्ड ईयर या सेकंड ईयर के लिए ही नहीं है, वो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए भी हैं। मैं उनके लिए video अपडेट अभी रोज़ के रोज़ इतनी जितनी मैं सेकंड और थर्ड ईयर के बच्चों के लिए कर रहा हूँ इतनी उनके लिए इसलिए नहीं कर पा रहा क्योंकि अभी उनके एग्ज़ाम में थोड़ा सा समय है। यदि क्योंकि आपको पता है पहले थर्ड ईयर फिर सेकंड ईयर इस प्रकार से आपका एग्ज़ाम होता है, उसके बाद में और सब्जेक्ट और जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स का भी होता है धीरे धीरे, ताकि मैं उनके लिए भी अभी मेरे पास समय है और उन लोगों के पास भी टाइम है। आप जो पहले पढ़ सकते हैं आप पढ़िए, इसके बाद मैं आपको रोज़ाना है कि देखिए आपके बाद मेरे को किसी और के लिए अपडेट नहीं करना, तो मेरे को इतना है कि मैं आपके लिए जितनी जल्दी हो सकेगा उतना ज़्यादा अपडेट कर दूंगा। तो आपको हमारे चैनल को अच्छा लगे तो अपने छोटे भाई बहन को भी भेज सकते हैं। साथ ही साथ इलेवेंथ, ट्वेल्थ, नाइन्थ, टेंथ हम हर प्रकार के video आपको देंगे। आपके घर में कोई छोटे भाई बहन है तो उनके लिए भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैथ्स के, साइंस से रिलेटेड हर एक तरह के आपको सॉल्यूशन, नोट्स वगैरह आपको इसी प्रकार से मिलते रहेंगे। अगर video अच्छी लगी हो तो दोस्तों लाइक करना ना भूलें, हमारे video को लाइक करें और सब्सक्राइब करें और दोस्तों को भी भेजें। धन्यवाद दोस्तों।